हेलो दोस्तों और प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आयत का परिमाप ज्ञात करना सीखेंगे। बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। बच्चों, भोला नाम का एक किसान है जिसका एक आयत के आकार का खेत है। भोला आवारा पशुओं से अपने खेत की फसल को बचाने के लिए खेत के चारों ओर तार लगाना चाहता था, जिससे कि वो अपनी फसल को बचा सके। लेकिन बच्चों, भोला यह समझ नहीं पा रहा है कि वह बाजार से कितना तार खरीद कर लाए कि वह अपने खेत के चारों ओर उसे लगा सके। आइए बच्चों, हम सभी मिलकर खेत के चारों ओर लगने वाले तार की लंबाई को नापने में भोला की मदद करते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि आयत के आमने-सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, जैसे यहाँ पर यह भुजा इस भुजा के बराबर है और यह भुजा इस भुजा के बराबर है। लंबी वाली भुजा को लंबाई कहते हैं और छोटी वाली भुजा को चौड़ाई कहते हैं। लंबी वाली दोनों भुजाएं आयत की लंबाई है और छोटी वाली दोनों भुजाएं आयत की चौड़ाई है। बच्चों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि किसी बंद आकृति की सभी भुजाओं को अगर जोड़ दिया जाए तो हमें उस आकृति का परिमाप मिल जाता है। बच्चों, भोला को अपने खेत के चारों ओर लगाने के लिए उतने ही तार की आवश्यकता होगी जितना कि इस आयताकार खेत का परिमाप होगा। तो बच्चों, इस आयताकार खेत का परिमाप लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस लंबाई प्लस चौड़ाई, हम इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं, लंबाई प्लस लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस चौड़ाई। क्योंकि बच्चों, आयत की आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, इसलिए लंबाई प्लस लंबाई को हम दो गुणे लंबाई भी लिख सकते हैं और चौड़ाई प्लस चौड़ाई को हम दो गुणे चौड़ाई भी लिख सकते हैं। बच्चों, हम दो गुणे लंबाई प्लस दो गुणे चौड़ाई को दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई भी लिख सकते हैं। अतः बच्चों, हम किसी भी आयत का परिमाप उसकी लंबाई और चौड़ाई को जोड़कर उसमें दो से गुणा करके ज्ञात कर सकते हैं। यही आयत का परिमाप ज्ञात करने का सूत्र है। बच्चों, अगर भोला के खेत की लंबाई 10 मीटर चौड़ाई 5 मीटर हो तो भोला के खेत का परिमाप होगा दो गुणे लंबाई यानी कि 10 मीटर प्लस चौड़ाई यानी पाँच मीटर। तो बच्चों दो गुणे दस और पाँच पंद्रह, और बच्चों दो और पंद्रह की गुणा करने पर तीस आएगा। यही तीस मीटर ही भोला के खेत का परिमाप है, यानी कि उसे अपने खेत के चारों ओर लगाने के लिए तीस मीटर तार की आवश्यकता होगी। इस प्रकार बच्चों आप किसी भी आयताकार आकृति का परिमाप ज्ञात कर सकते हैं। आइए बच्चों आयत के परिमाप को एक और उदाहरण से समझते हैं। बच्चों ये एक आयत है, इसकी लंबाई छः सेंटीमीटर और चौड़ाई चार सेंटीमीटर है। हमें इसका परिमाप ज्ञात करना है। तो बच्चों सबसे पहले यहाँ पर आयत के परिमाप का सूत्र लिख लेते हैं। बच्चों यहाँ हमने आयत के परिमाप का सूत्र लिख लिया है, जो कि दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। अब बच्चों हम यहाँ पर दो गुणे लंबाई की जगह पर छः सेंटीमीटर लंबाई है इस आयत की, तो यहाँ पर लिखेंगे छः प्लस चार सेंटीमीटर चौड़ाई है, तो यहाँ पर लिखेंगे चार। अब बच्चों दो गुणे छः और चार होता है दस, तो लिखेंगे यहाँ पर दस, और दो और दस की गुणा करने पर हमें बीस मिलेगा। तो ये बीस सेंटीमीटर ही इस आयत का परिमाप है। बच्चों ये आपका होमवर्क है। आपको ये चार आयत दिए गए हैं, इन सभी चारों आयतों की लंबाई और चौड़ाई लिखी हुई है। आपको इन सभी आयतों का परिमाप ज्ञात करना है। उम्मीद है बच्चों आपको आयत का परिमाप ज्ञात करना बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Thank you.